एक गांव था मीरपुर। उस गांव में रामू नाम का एक आदमी रहता था। उसके पास बहुत सारी गायें थी। रामू के घर का गुजारा भी उन गाय का दूध बेचकर हुआ करता था। एक दिन उसकी पत्नी गीता गाय को देखते हुए बोलती है, अरे रामू, आप पूरा पूरा दिन इन गाय के साथ लगे रहते हैं, फिर भी चंद पैसे ही हमें देती हैं, जिनसे मुश्किल से हमारे घर का निजाम चलता है।
गीता, तुम बोल तो ठीक रही हो।
मेरे पास एक तरकीब है जिससे हम बहुत जल्द अमीर हो सकते हैं।
लेकिन कैसी तरकीब?
क्यों ना हम इन गाय के ऊपर गोल्डन रंग करके इनको अच्छी कीमत में बेच दें।
लेकिन अगर हम पकड़े गए तो?
अरे रामू, बात की ना सोचने बैठ जाया करो। चलो अभी जैसा मैं बोलती हूँ वैसा करो, बात की बाद में देखी जाएगी। फिर रात को गीता और रामू दोनों मिलकर एक गाय के ऊपर गोल्डन रंग करने लग जाते हैं। गाय पर रंग होते ही गाय सच में सोने की तरह चमकने लग जाती है। अरे देखा, लग रही है ना सोने की गाय?
अरे हाँ, ये तो सच में सोने की गाय ही लगने लग गई है। गीता, तुमने तो कमाल ही कर दिया। अब सुबह हम इसे बेच डालेंगे।
सुबह होते ही रामू के पास दूर दूर से लोग दूध लेने आते थे। तभी सेठ की नजर उस गाय पर पड़ती है।
अरे ये क्या, ये तो सोने की गाय है, लेकिन सोने की गाय भी कभी होती है भला?
हाँ सेठ जी, ये सोने की ही गाय है। ये गाय सिर्फ हमारे पास है और किसी के पास भी नहीं है। ये मामूली गाय नहीं है, ये सोना उगलती है, सोना।
अच्छा, अगर ये सोने की गाय है तो तुम लोग फिर क्यों गरीब हो? सेठ जी, ये तो अंदर की बात है ना। <laughs> हम तो सिर्फ गरीब होने का नाटक करते हैं।
सेठ उनकी बातों में आ जाता है और उनको मुंह बोली रकम देकर गाय अपने साथ लेकर घर चला जाता है। दूसरी तरफ गीता और रामू पैसे हाथ आते ही बहुत खुश हो जाते हैं और उस रात फिर एक गाय को गोल्डन रंग करने में लग जाते हैं। अगली सुबह होते ही रामू अपनी गाय को साथ लेकर बाजार की तरफ चल पड़ता है। तभी रास्ते में एक करमू नाम का आदमी रामू को बोलता है,
अरे इतनी सुंदर गाय, ऐसी गाय तो मैंने पहले कभी नहीं देखी। हाँ, ये कोई मामूली गाय थोड़ी ना है, ये सोना उगलने वाली गाय है। ये गाय सिर्फ और सिर्फ हमारे पास ही है।
कुछ देर सोचने के बाद,
और तुम ये गाय क्या मुझे बेचते हो? मैं तुम्हें मुंह बोली रकम देने के लिए तैयार हूँ। चलो भाई, तुम इतना बोल रहे हो तो ले लो मेरी गाय, लेकिन एक बात याद रखना, इस गाय को कभी नहलाना नहीं है। अ, लेकिन क्यों? अरे मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ये सोने की गाय है ना।
रामू अपनी दूसरी गाय भी अच्छी रकम में बेच देता है। इस तरह दिन ब दिन रामू और गीता अमीर होते जा रहे थे। दूसरी तरफ सेठ गाय के पास काफी देर बैठने के बाद बोलता है,
अरे इस गाय को खरीदे दो दिन हो गए हैं और इस गाय ने एक दफा भी सोना नहीं उगला।
अरे दो दिन से आपने इसे पेट भर कर खाना खिलाया क्या? क्या पता पेट भर चारा खाने के बाद ये सोना उगलती हो।
अ, हाँ, तुम बोल तो ठीक रही हो।
सेठ गाय को बहुत सारा चारा लाकर देता है। गाय खाने लग जाती है। गाय ऐसे खा रही थी जैसे गाय बहुत दिन से भूखी हो। कुछ देर के बाद,
अरे ये गाय सोना तो नहीं, लेकिन खा खा कर गोबर पे गोबर करती जा रही है।
सेठ की पत्नी बोलती है, अरे इतनी बदबू पूरे घर में। दूसरी तरफ करमू भी अपनी गाय को खूब खाना खाने को देता है और सोने का इंतजार करने लग जाता है। खूब खाना खाने के बाद गाय को नींद आने लग जाती है। गाय गोबर करके सुकून से सो जाती है।
अरे ये तो सोना दिए बिना ही सो गई और ऊपर से इसने अपने आप को गोबर से भी भर दिया और अब मैं इसे नहला भी नहीं सकता क्योंकि उस गाय वाले ने मुझे गाय को नहलाने से मना जो कर दिया था।
और दूसरी तरफ गीता और रामू, उनके पास पांच गाय थी जिनमें से अब एक रह गई थी। देखा रामू, मेरी तरकीब कितने काम आई। कुछ ही दिन में हम कितने अमीर हो गए। <laughs>
हाँ, बस एक और बंदा अब हमें मिल जाए जिसे हम बेवकूफ बना सकें। <laughs>
एक दिन सेठ परेशानी की हालत में अपनी गाय को साथ लेकर बाजार चल पड़ता है। चलते चलते सेठ एक नदी के पास पहुंच जाता है। वहां सब देखकर हैरान हो जाता है।
अरे मेरी गाय जैसी गाय, मुझे इन लोगों से जाकर पूछना होगा कि इन लोगों ने ये गाय कहाँ से ली है।
सेठ अपनी गाय को लेकर नदी में पहुंच जाता है।
अरे भाइयों, आप सबकी गाय भी सोने की ही है? जी हाँ, हमारी गाय तो सोने की ही है और आपके पास भी सोने की ही गाय है, लेकिन मैंने जिससे ये गाय खरीदी थी वो तो बोल रहा था कि सोने की गाय सिर्फ मेरे पास ही है और किसी के पास भी नहीं है।
हाँ भाई, जिससे मैंने ये गाय खरीदी उसने मुझे भी यही सब बोला।
लेकिन उसने हम सबसे झूठ क्यों बोला है?
इतना बोलते ही बारिश शुरू हो जाती है। सब क्या देखते हैं कि उनकी गाय का गोल्डन रंग पानी से उतरने लग जाता है। देखते ही देखते सबकी गाय अपने रंग में बदल जाती है।
अरे ये, ये, ये क्या? हम सबके साथ बहुत बड़ा धोखा हुआ है। हमें रामू को सबक सिखाना होगा।
वहां से ही सब अपनी अपनी गाय को साथ लेकर उसके घर पहुंच जाते हैं और ऊपर से पुलिस को भी रामू के घर बुला लेते हैं।
तुम लोगों ने हम सबको बेवकूफ बनाया।
हमें माफ कर दो, हम लालच में आ गए थे। गांव वाले उनकी एक भी नहीं सुनते। गीता और रामू दोनों को पुलिस के हवाले कर देते हैं। हेलो दोस्तों, आपको हमारी ये कहानी कैसी लगी है हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। शुक्रिया।